आप 45 days के जो साइकल है लांटिंग इन फूटिंग की उसके बाद आपकी जो कॉर्डिस अब that will be ready for harvest harvesting के लिए तयार हो जाएगी और जब हम harvesting की बात करते हैं तो यह जो पूरा harvesting के लिए आपकी क्या है कॉर्डिस्ट मिलिटरीज की फूट बॉड़ी ठीक है इस कॉर्डिस्ट मिलिटरीज की जो यह फूट बॉड़ी है what is the main factor in that that the food body is divided into two parts आप देख सकते हो पहला पार्ट है फूटिंग बॉड़ी पार्डिस्ट मिलिटरीज और सेकंड पार्ट क्या है इसका सब्स्ट्रेट ब्राउप राईजर लिक्विड मीडिया को जो हमने बलाया है बिला प्र जो बनाया है वो सब्स्ट्रेट है इसका ने उसको नुट्रिशन सप्लाई किया है अब क्या है हम इसको दो हिस्सों में अलग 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 डिवाइट कर देते हैं फूर्ट बॉड़ी को अलग अलग निकाल देते हैं पूरा और सब्स्टेट को अलग अलग काट देते हैं पच्छापत अलग बार सेम सब्स्ट्रेट के लिए जब हम इसको अवन ड्राइ करते हैं तो 40 to 45 degree celsius में 5 to 6 hours रखते हैं और जब वो ड्राइ हो जाती है तो इसको 60 degree celsius में रखते हैं 4 to 5 hours आज हम हर्वेस्टीं स्कार्ट कर रहे हैं यह हम particular boxes harvest करते जाएंगे और अब फाइनली आपको देखे चाहते हैं कि हम कैसे harvest कर रहे हैं आप देख सकते हैं इस सारे के सारे की देखे सकते हैं और harvest के लिए है और harvest हम किसे हैं यह आपको दिका है आप शेख हम करते कैसे हैं इस हो जाएंगे तहना आपको क्या करना है एक-एक श्रिप इसकी अलग कर लिए बहुत आराम से आपको ध्यान रखना है कि चावल जो यह सब्सेट है वो आपकी कॉडिसेप पे नहीं आना चाहिए बहुत सॉफ्ट होती है और हम बहुत एजीली करते हम किसी नाइब से काटते नहीं है कोई कट नहीं करते अराम से स्लोली एक-एक कॉडिसेप के जो स्ट्रे अधियर वो फूट बॉडि के साथ कॉंटाक्ट में नहीं आना चाहिए इस तरह किसे हार्वेस्ट के बाद हम इसे अवन में आपको प्रॉडिसेपर हर्वेस्ट करी है तारी किसारी यह निस तरीके से आप प्रेटियों पर शलाद होंगे एभी आपको अवन है आपको अव प्रॉडिसे पूरा का पूरा इसके अंदर आप रग दोगे प्रॉडिस को टाइफ भूस कर दोगे यह आपका टेंपरेटर सेंसर है हमने 45 डिग्री पे इसको सेट किया हुगा है और जसके 12 गंटे आप इसको 45 डिग्री में आप द्राय करें यह आपको ओवन डाय का झाल